Jai Shri Krishna, welcome to our channel Maitreya Academy. If you haven't subscribed to our channel, please subscribe and press the bell icon for latest updates. Now on to the video.
जय Shri Krishna, welcome to our channel Maitreya Academy. आज जो हमारा टॉपिक होगा वो होगा SEM, that is scanning electron microscope. अब ये scan scanning electron microscope SEM किस तरीके से टेम से डिफरेंट है वो आज हम पढ़ेंगे और क्या सेम के फंक्शन है वो हम इस टॉपिक में पढ़ेंगे। सेम में जो इलेक्ट्रॉन बीम हम यूज़ करें, देखो क्योंकि इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप है तो इसमें भी इलेक्ट्रॉन बीम ही डेफिनेटली यूज़ होगी, बट इसका जो काम करने का तरीका है वो डिफरेंट होगा बिकॉज़ इसका नाम ही स्कैनिंग है, तो हम इसके नाम से आइडिया लगा सकते हैं कि डेफिनेटली ये कुछ स्कैन करने वाला है। तो क्या होगा वो देखते हैं। Electron beam moves over the specimen, the molecules get excited and move to high energy level and emit secondary electrons. कहा यह गया है कि अगर हमारे पास ये सैंपल है तो यहाँ पर अपने इलेक्ट्रॉन बीम आपका स्ट्राइक करेगा सैंपल से, इसके बाद यहाँ से आपका सेकेंडरी इलेक्ट्रॉन्स डिफ्लेक्ट होंगे। जैसे ही ये एक स्पॉट पे आके स्ट्राइक करेगा प्राइमरी इलेक्ट्रॉन्स, तो प्रोड्यूस होंगे हमारे सेकेंडरी इलेक्ट्रॉन्स, ये यहाँ पे बोला गया है। These electrons are use to form an image. अब ये जो सेकेंडरी इलेक्ट्रॉन्स हैं इनका ही काम होता है और ये ही आपके इमेज फॉर्म करने वाले हैं। इसके बाद ये जो इमेज, ये जो सेकेंडरी इलेक्ट्रॉन्स एमिट होंगे उन सेकेंडरी एमिटेड इलेक्ट्रॉन्स को सिग्नल, सिग्नल मिलेगा, आपके जो डिटेक्टर्स हैं वो इनको डिटेक्ट करेंगे और फिर हमें स्क्रीन पे फाइनली इमेज मिलने वाली है। Secondary electrons are captured by detector और जितनी भी लाइट एक्साइटेड हुई, क्योंकि यहाँ पे तो स्ट्राइक के बाद लाइट एक्साइटेड ही तो हुई है, तो जितने भी इलेक्ट्रॉन्स हैं उन सभी इलेक्ट्रॉन्स को डिटेक्ट करने वाला है फोटो मल्टीप्लायर ट्यूब और फाइनली हमारे पास जो इमेज आएगी वो थ्री डी इमेज आने वाली है। अब <clears throat> इसका हम एक बार देख लेते हैं सेटअप। ये इसका पूरा सेटअप रहता है लैब में और हम्म, ये जो है इसका ये डायग्राम यहाँ पर शो किया हुआ है कि क्या इसके सीमेटिक डायग्राम होने वाला है। यहाँ से समझ लेते हैं। ये इलेक्ट्रॉन बीम है, ये इलेक्ट्रॉन गन से रिलीज़ हुई है। कल आ, हमने जो प्रीवियस लेक्चर में पढ़ा था, इलेक्ट्रॉन गन जो है वो आपके कैथोड और एनोड दो इलेक्ट्रोड होते हैं और आपका जो कैथोड होता है वो इलेक्ट्रॉन बीम रिलीज़ करता है, जो एनोड होता है वो इलेक्ट्रॉन बीम जो रिलीज़ हुआ है उसको एक्सेलरेट करने वाला है। तो फाइनली हमारे पास ही इलेक्ट्रॉन बीम आने वाला है। इसके बाद एक कंडेंसर लेंस है जो इलेक्ट्रॉन बीम को कंडेंस करेंगे। उसके बाद जो बीम डिफ्लेक्टर्स हैं वो इनको डिफ्लेक्ट करके ऑब्जेक्टिव लेंस से पास होते हुए फाइनली सैंपल के पास आ गए हैं। अब सैंपल का ये एक स्पॉट है, इस स्पॉट से आपके सेकेंडरी इलेक्ट्रॉन्स रिलीज़ हुए हैं। ये आपके प्राइमरी इलेक्ट्रॉन्स हैं जो ऊपर से इलेक्ट्रॉन बीम इलेक्ट्रॉन गन से आए हैं, वो आपके प्राइमरी हो गए और ये आपके सेकेंडरी इलेक्ट्रॉन्स। अब इन सेकेंडरी इलेक्ट्रॉन्स को ये डिटेक्टर जो है वो डिटेक्ट करेगा और फाइनली हमारे पास ये स्क्रीन पर इसकी थ्री डी इमेज आ जाएगी। ये देखिए कितनी सुंदर थ्री डी इमेज आई है। यहाँ पर आपका एक प्लांट है और वहाँ पे पोलन स्ट्रक्चर शो किया हुआ है, तो ये बहुत सुंदर थ्री डी इमेज आई है। अब इसका जो इमेज रेजोल्यूशन है वो टेम के कंपैरेटिवली कैसा है वो देख लेते हैं। जो इमेज रेजोल्यूशन है सेम का वो कम है एज़ कंपेयर टू टेम। जो इमेज है वो किसके ऊपर डिपेंड करती है, वो डिपेंड करती है कि सेल्फ जो सरफेस प्रोसेसेस क्या हुए हैं। क्योंकि यहाँ पर देखो ना, स्पॉट पे तो आके सारा का सारा आपका प्राइमरी इलेक्ट्रॉन बीम स्ट्राइक कर रहा है और फिर यहाँ से जो आपके सेकेंडरी इलेक्ट्रॉन्स हो रहे हैं इमिट हो रहे हैं और फिर उसको डिटेक्टर डिटेक्ट करेगा, तो ऑब्वियसली ये तो सारा का सारा उसके सरफेस के ऊपर ही डिपेंड करेगा। और इसका एक काम ये है कि ये जो काफ़ी बल्क सैंपल्स के भी इमेज प्रोड्यूस कर सकते हैं और ये इमेज जो है वो थ्री डी शेप में करता है। और जो ये माइक्रोस्कोप है ये कहाँ यूज़ होता है, कहाँ इसको हम बोल सकते हैं कि बहुत यूज़फुल है, ये माइन्यूट स्ट्रक्चरल डिटेल्स करने देखने के लिए, सेल सरफेस के डिटेल्स देखने के लिए, है ना। और ये सेल बायोलॉजी में भी बहुत ज़्यादा, क्योंकि सेल बायोलॉजिस्ट तो आपका सेल सरफेस ही चेक करने वाले हैं। और दूसरा ये कि बहुत ज़्यादा ये स्ट्रक्चरल डिटेल्स के लिए काम आ सकता है, हमें डिटेलिंग ज़्यादा मिलेगी और रेजोल्यूशन भी इसका अच्छा खासा है, thirty two hundred angstrom. Angstrom जो होता है वो आपका one metre equals to ten raise to power minus ten metre के इक्वल होता है, वन आर्मस्ट्रॉन्ग। तो इसलिए ये आपका एक इम्पॉर्टेंट माइक्रोस्कोप बन जाता है। अब इसके बाद हम इसकी सैंपल प्रिपरेशन देख लेते हैं कि कुछ तो डिफरेंट होगा, तो इसका सैंपल कैसे प्रिपेयर किया जाता है। इसको सबसे पहले जो मटेरियल है उसको अगेन पहले फिक्स करा जाएगा। प्रोसेस तो ओवरऑल वही रहने वाला है इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप का, कि हम पहले फिक्स करेंगे ताकि हमारे जितने भी स्ट्रक्चर्स है वो ख़राब ना हो, है ना। इसके बाद डिहाइड्रेट करेंगे क्योंकि इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप है तो आपके इलेक्ट्रॉन बीम रिलीज़ होंगे और वैक्यूम कंडीशन उनको चाहिए। अगर उनके वहाँ पे वाटर मॉलिक्यूल्स होगा तो हो सकता है वहाँ पर इलेक्ट्रॉन्स को प्रॉब्लम हो, इलेक्ट्रॉन्स को प्रॉपर वे ना मिले और वो डेविएट करे, है ना। तो वो बेसिक से तो रहेगा, बट इसमें सॉल्यूशंस क्या होने वाले हैं वो थोड़ा सा डिफरेंट है और टाइम पीरियड भी डिफरेंट हो सकता है। तो फिक्स कैसे करेंगे, स्पेसिमेन को 2.8% ग्लूटरएल्डिहाइड सॉल्यूशन में डिप करके रखेंगे, इमर्स करके रखेंगे काफ़ी देर तक रूम टेम्परेचर पर, या फिर ओवरनाइट रख सकते हैं 4 डिग्री सेल्सियस पे। इसके बाद जैसे हमारा फिक्सेटिव का काम हो जाएगा तो इसके बाद हमारे पास जो स्पेसिमेन होगा उसको हमें वॉश करना है और हम इसे three three to four times इसको वॉश करते हैं। इसके बाद हम उसकी डिहाइड्रेशन करते हैं ट्वेंटी फाइव परसेंट एथेनॉल के साथ टेन मिनट के लिए, फिफ्टी परसेंट एथेनॉल के साथ। फिर हम धीरे धीरे, क्योंकि हम एकदम से हंड्रेड एकदम से हम हंड्रेड परसेंट एथेनॉल नहीं ले सकते। अगर हम एकदम से हंड्रेड परसेंट एथेनॉल लेंगे तो शेल सॉरी सेल शॉक हो जाएगा। सेल शॉक होता है कि सेल जो है वो डैमेज हो जाएँगे उसके, और वहाँ पर वो वहाँ पे वो डिहाइड्रेट होके उस सेल जो होगा वो श्रिंक हो जाएगा और वो सेल शॉक हो जाएगा, ख़राब हो जाएगा, उसका स्ट्रक्चर ख़राब हो जाएगा, फिर हम स्टडी नहीं कर पाएँगे। इसलिए हम धीरे धीरे एथेनॉल का कंसंट्रेशन इंक्रीज़ करते रहते हैं, twenty five percent, then fifty percent, seventy percent, फिर एटी फाइव परसेंट, फिर नाइन्टी फाइव परसेंट, फिर टेन परसेंट करेंगे हम सबका टेन टेन मिनट्स के लिए, बट उसका कॉन्सेंट्रेशन जो है वो वेरी करेंगे। धीरे धीरे हम उसको हंड्रेड परसेंट एथेनॉल की तरफ लेकर आएँगे सो दैट डिहाइड्रेशन हो जाए। इसके बाद automatic process of critical point drying is carried out for forty minute के लिए हमने ये प्रोसेस कंटिन्यू कर दिया। इसके बाद सैंपल को हमने माउंट करना है। कहाँ करेंगे हम? मेटल स्टब के साथ करेंगे। ऑब्वियसली हमने अगेन मेटल स्टब क्यों लिया? क्योंकि हमें इलेक्ट्रॉन्स एमिट करने हैं ना, secondary electrons, electron primary electron से हमें सेकेंडरी इलेक्ट्रॉन से तो एमिट करने हैं स्पेसिमेन से, तो वहाँ पे मेटल स्टब होगा। और इसके बाद सैंपल को हम कैसे कोट करेंगे? <clears throat> मेटल्स के साथ, वही गोल्ड और पैलेडियम हम यूज़ कर सकते हैं कोटिंग के लिए। जितना अच्छा आपके पास कंट्रास्ट आएगा उतनी अच्छी इमेज आएगी। ये हर माइक्रोस्कोपी का बेसिक कॉन्सेप्ट है। इसके बाद हमारे पास आता है स्टेम। कह सकते हैं दोनों का मिक्सचर हो गया, स्कैनिंग इलेक्ट्रॉन और आपके क्या ट्रांसमिशन इलेक्ट्रॉन, दोनों का मिक्स करके इन्होंने स्टेम बना दिया। स्कैनिंग ट्रांसमिशन इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी, ये टेम और सेम का मिक्सचर है, कॉम्बिनेशन है, ठीक है। इसलिए एक सोफिस्टिकेटेड टेक्निक है और इसमें काफ़ी ज़्यादा वैक्यूम, हाई वैक्यूम कंडीशन की रिक्वायरमेंट होती है। और ये इनका जो वर्किंग होगा वो टेम और सेम से भी ज़्यादा डिफ़िकल्ट होने वाला है, या कह लो और ज़्यादा कॉम्प्लेक्स होने वाला है। तो ऐसा क्या है इसके अंदर, क्या क्या इक्विपमेंट है उसके अंदर, क्या प्रेजेंट है, वो देख लेते हैं। ये इसमें जो है वो आपका स्टेम में स्कैनिंग कॉइल्स हैं, डिटेक्टर्स हैं, ठीक है, और जो सर्किट की रिक्वायरमेंट होती है वो है। इसके बाद the image is formed by secondary electrons since the primary electrons transmit light across the specimen.
इसमें भी वही है, सेकेंडरी इलेक्ट्रॉन से आपकी इमेज फॉर्म हो रही है। जो इलेक्ट्रॉन बीम है वो एक फाइन स्पॉट के ऊपर फोकस होगी, which is then scanned over the sample. पूरे सैंपल के ऊपर स्कैनिंग होने वाली है। इसके बाद जो मैग्नेटिक लेंसेज हैं वो फोकस करेगी किसको, बीम ऑफ लाइट को, सरफेस ऑफ स्पेसिमेन के ऊपर। और फिर जैसे ही ये फोकस हुआ, जो सैंपल होगा वो इल्यूमिनेटेड हो जाएगा हर एक पॉइंट के ऊपर, क्योंकि हम यहाँ पर थ्रू आउट स्कैनिंग करने वाले हैं, बोला गया है ना, इसको हम थ्रू आउट स्कैन करने वाले हैं। तो हर एक पॉइंट को ये फोकस करेगा कौन, मैग्नेटिक लेंस जो है वो फोकस करेगा। किसको फोकस करेगा, इलेक्ट्रॉन बीम को फोकस करने वाला है। कहाँ फोकस करने वाला है, सैंपल के ऊपर फोकस करेगा। और जो सैंपल है हर एक पॉइंट पर वो इल्यूमिनेट होगा। और फाइनली हमारे पास द टेक्निक ऑफ स्टेम जो है वो क्या हेल्पफुल करने वाली है, हमको क्यों हेल्प करती है, ये क्यों ज़्यादा सोफिस्टिकेटेड कहा गया है, क्योंकि ये जितने भी, अ, स्पेसिफिक कैरेक्टरिस्टिक्स हैं उसको ये डिस्टिंग्विश करने में हेल्प करता है, ठीक है। और काम वही होने वाला है, इलेक्ट्रॉन्स जो होंगे वो ट्रांसमिट होंगे, स्पेसिमेन जो है वो इलेक्ट्रॉन को ट्रांसमिट करेगा और फिर हमारे पास स्पेसिफिक उसके, अ, लाइक फीचर्स आने वाले हैं, उसका इमेज आने वाला है और हमको एक यूनिक इन्फॉर्मेशन वो स्पेसिमेन के लिए देगा। जो मेन डिफरेंस यहाँ पर आपका सेम, अ, स्टेम में सेम से डिफरेंस ये है कि वहाँ पर एक पर्टिकुलर स्पॉट को किया गया था, यहाँ पर जो है ये ओवरऑल पूरे स्कैन करने वाला है पूरे सैंपल को। इसको हम देख लेते हैं इसका लैब में सेटअप क्या होता है। ये देखो, ये आपका पूरा का पूरा स्टेम का मशीन है जो लैब में प्रेजेंट होती है, और ये हमारे पास इसका, अ, डायग्राम है, रे डायग्राम कि कैसे ये, अ, काम करने वाला। हम इसको भी एक बार देख लेते हैं। ये आपका again electron gun, electron beam, इसके बाद हमारे पास आ गया आपका condenser lens, beam deflector, objective lens. यहाँ से ये हमारा स्पेसिमेन है। अब जैसे अब यहाँ पर ये रहा स्पेसिमेन और यहाँ से ये जितने भी आपको ये डॉटेड दिखाई दे रही हैं, मैं थोड़ा जूम कर देती हूँ। हाँ, ये जो आपको, अ, डॉटेड दिख रही हैं ये सारी की सारी आपके स्पेसिमेन से ही एमिट आउट हुई हैं और ये डिटेक्टर जो है फर्दर डिटेक्ट करेगा और ये आपका स्क्रीन पर शो हो रहा है इमेज। तो ये आपका स्टेम का वर्किंग है। इसके बाद हमारे पास नेक्स्ट microscopy है, उसको देख लेते हैं। ये है आपका environmental scanning electron microscopy, E SEM. अब ई सेम में ऐसा क्या है और ये क्या, अ, इसमें क्या स्पेशलिटी है वो देख लेते हैं। ये एक स्पेशलाइज्ड सेम है, सेम का ही एडवांस वर्जन बोल लो, ई सेम, जिसमें क्या होगा, अनकोटेड स्पेसिमेंट्स को हम एनालाइज कर सकते हैं, देख सकते हैं, ठीक है। और इसको फर्स्ट कमर्शियली किसने, अ, और कब किया था, यूएसए ने किया था 1988 में।
और इस इंस्ट्रूमेंट की क्या खासियत है वो देख लेते हैं। ये जो इंस्ट्रूमेंट है ये हाई क्वालिटी और आपकी हाई क्वालिटी की और रेजोल्यूशन इमेजेस, बहुत ज़्यादा हाई क्वालिटी की और हाई रेजोल्यूशन इमेजेस ये प्रोड्यूस कर सकता है। कहाँ पर? वेट सैंपल्स में भी। अभी तक हमने सैंपल्स को डिहाइड्रेट किया था, हमने सारे हमारे जितने भी सैंपल्स हैं वो एथेनॉल से हमने डिहाइड्रेट किया था, बट इस केस में हम वेट सैंपल्स को यूज़ कर रहे हैं और वो भी कहाँ पर? लो वैक्यूम कंडीशन में। अब जो सैंपल्स हम यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं, the samples present even in low pressure gases and high humidity up to hundred percent condition, उसको भी हम यूज़ कर सकते हैं और क्लियरली इसको देख सकते हैं। तो अब इससे हमको क्या बेनिफिट हुआ? इससे हमें ये बेनिफिट हुआ कि जो हमारे बायोलॉजिकल सैंपल्स हैं, ऐसे बायोलॉजिकल सैंपल्स जो हाई वैक्यूम कंडीशन में डिस्ट्रॉय हो सकते थे, ख़राब हो सकते थे, अनस्टेबल हो सकते थे, उनको भी हम देख सकते हैं। जो हमारे कन्वेंशनल इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप में तो यही था कि हाई वैक्यूम कंडीशन चाहिए और आपका ये डिहाइड्रेट होना चाहिए, बट अब हमारे पास ई सेम में ये फैसिलिटी आ गई है कि हम बायोलॉजिकल सैंपल्स को आपके हाई वैक्यूम कंडीशन हो ऐसा ज़रूरी नहीं है, हम इसको लो वैक्यूम कंडीशन में भी देख सकते हैं। This is because this microscope possess a secondary electron detector which is capable of operating in the presence of water vapor. ठीक है, ऐसे डिटेक्टर्स वहाँ पे यूज़ किए गए हैं जो कि वाटर वेपर की प्रेजेंस में भी इलेक्ट्रॉन्स को इजीली डिटेक्ट कर सकते हैं। The pressure limiting aperture separate the vacuum region from the sample chamber. बस हमारा यहाँ पर ये काम भी हो गया। अब ये प्रेशर लिमिटिंग अपर्चर यूज़ हो गया जिसने वैक्यूम रीजन को सेपरेट कर दिया सैम्पल चैम्बर से, तो अब हमें वहाँ पर उसको हाई वैक्यूम कंडीशन रखने की ज़रूरत नहीं है। और फिर the specimen is placed in relatively high pressure chamber and electron optical vacuum is differentially pumped to keep vacuum adequately. ठीक है, तो वहाँ पर हमने इजीली उसको यूज़ कर लिया adequately low at the site where the electron beam is exposed. ये आपका ई सेम है, ये जो लैब में ई सेम होता है वो इसकी इमेज यहाँ पे दे रखी है। और यहाँ पर देखिए, अब हम यहाँ पर क्योंकि यहाँ पर हमारे वेट सैंपल भी हम यूज़ कर सकते हैं, बायोलॉजिकल सैंपल यूज़ कर सकते हैं, लो वैक्यूम कंडीशन यूज़ कर सकते हैं, और हमें मेटल से इसको जैसे हमने यूज़ किया था मेटल, वो भी हमें यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है नॉन मेटलिक कंडीशंस में। तो यहाँ पर ये एक स्टोमेटा का डायग्राम दिखाया गया है जो कि ई सेम की हेल्प से यहाँ पर इमेज में दे रखा है।
अब हम ज़रा कंपैरेटिव एनालिसिस कर लेते हैं। जितने भी हमने माइक्रोस्कोप पढ़े हैं, compound microscope, confocal microscope, SEM और टेम, हम देख लेते हैं। अच्छा, सोर्स ऑफ इल्यूमिनेशन कंपाउंड के केस में लाइट है, कन्फोकल के केस में लेज़र लाइट है, सेम के केस में इलेक्ट्रॉन्स और इसमें भी इलेक्ट्रॉन्स। नेक्स्ट, लेंसेज कौन से यूज़ हुए हैं? यहाँ पे ग्लास लेंस यूज़ हुए हैं, यहाँ पे आपके डायक्रोमेटिक मिरर्स यूज़ हुए हैं। मैंने आपको ऑलरेडी ऑलरेडी डायक्रोमेटिक मिरर के बारे में बताया है। Just a second, dichromatic mirrors के बारे में ऑलरेडी बताया था कि डायक्रोमेटिक मिरर्स क्या होते हैं। एक आपका, अ, एक आपका पर्टिकुलर वेव टाइप का वेवलेंथ को ये अलाउ करते हैं और बाकी को ये रिफ्लेक्ट बैक कर देते हैं। तो ये आपके डायक्रोमेटिक मिरर्स होते हैं। यहाँ पे आपके ग्लास हो जाएंगे और यहाँ पर आपका one electrostatic and few electromagnetic lenses use होते हैं। और यहाँ पर भी आपका same condition, one electrostatic and few electromagnetic lenses. Condition क्या है सैंपल में? यहाँ पर, यहाँ पर आपके एयर प्रेजेंट है कंपाउंड में, यहाँ पर भी एयर प्रेजेंट है कन्फोकल में, बट यहाँ पर आपका क्योंकि इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप है तो दोनों जगह यहाँ पर आपका वैक्यूम कंडीशन होगा। इसके बाद सैंपल प्रिपरेशन क्या कंपाउंड के लिए चाहिए? नहीं। क्या आप कन्फोकल के लिए चाहिए? नहीं। बट आपके सेम और टेम के लिए यहाँ पर आपको सैंपल प्रिपरेशन करना पड़ेगा। सेम के केस में आपको गोल्ड से कोट करना पड़ेगा और टेम के केस में यहाँ पर आपके थिन सेक्शंस होने चाहिए। और ये थिन सेक्शंस हम कैसे कट करते हैं? माइक्रोटोम की हेल्प से, अल्ट्रा माइक्रोटोम की हेल्प से हम इसको कट कर सकते हैं। इसके बाद माउंटिंग करनी है क्या? हाँ बिल्कुल, ग्लास स्लाइड्स में माउंटिंग करनी पड़ेगी। क्या यहाँ करने, अ, पड़ेगी आपको कन्फोकल केस में? बिल्कुल, glass slides with dyed samples. क्या हमें यहाँ करनी है? एल्यूमिनियम स्टब्स हम यूज़ करेंगे सेम के केस में, और टेम के केस में आपके कॉपर ग्रिड्स यूज़ करने वाले हैं। अब यहाँ पर फोकसिंग क्या होगी, मैग्निफिकेशन क्या होगी, एडजस्टमेंट क्या होगी, वो देख लेते हैं। आपको ऑब्जेक्टिव्स चेंज करने पड़ते हैं, कितने फोकस और कितना आपको मैग्निफिकेशन चाहिए उतना आपको यहाँ पर, अ, अ, ऑब्जेक्टिव्स चेंज करने पड़ेंगे। और इस केस में ये डिजिटली एनहांस होते हैं कन्फोकल के केस में, सेम के केस में इलेक्ट्रिकल है सब कुछ, और ये भी इलेक्ट्रिकल है, ये दोनों का ही ऑलमोस्ट सेम ही होता है। अच्छा, इसके बाद यहाँ पर कंट्रास्ट, जो हमारा इमेज कंट्रास्ट है वो हमें कैसे मिल रहा है। यहाँ पर आपका जो कंपाउंड के केस में है लाइट कितनी एब्जॉर्ब हो रही है उसके हिसाब से हमें यहाँ पर स्पेसिमेन का कंट्रास्ट मिलेगा। और कन्फोकल के केस में again laser light with dichromatic mirror concentrated at pin hole. अगर आपको इसका वर्किंग आपने वीडियो देखा होगा तो वहाँ पर मैंने आपको इसका फुल डिटेलिंग में बताया है कि हमें कैसे स्पेसिमेन कंट्रास्ट मिलेगा। मैंने आपको प्रॉपर वो डायग्राम के थ्रू यहाँ पे शो किया है कि वो कैसे पूरा का पूरा फोकस करने वाला है, इसलिए मैं यहाँ पर उसको रिपीट नहीं कर रही हूँ। इसके बाद सेम के केस में इलेक्ट्रॉन स्कैटरिंग, और यहाँ पे केस में भी वही स्कैटरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन जो होगा वही बेसिकली आपका कंट्रास्ट देगा। इमेज कैसे मिलने वाली है, यही तो हमारा मेन काम है, हमें इमेज ही तो चाहिए, उसी को तो स्टडी करना है हमने। यहाँ पे आपको टू डी इमेज मिलेगी, या आपको थ्री डी इमेज मिलेगी, यहाँ पर आपको थ्री डी और यहाँ आपको टू डी। कन्फोक आपको कंपाउंड में मिलेगा टू डी, कन्फोकल में मिलेगा थ्री डी, सेम में आपको थ्री डी। अभी देखा था ना हमने वो एंथर, उसका जो पोलन ग्रेन था उसका हमने कितना सुंदर थ्री डी इमेज देखा था सेम में। और टेम में आपको मिलने वाला है टू डी इमेज। ये इसका देखो, ये इमेज का इन्होंने यहाँ पे कटिंग दे रखी है। यहाँ पर आपका compound microscope two D, confocal three D. ये देखो यहाँ पर आपको सेम का कितने सुंदर ये इमेजेस हैं। ये आपको सेम में थ्री डी और ये टेम का आपको टू डी इमेज दे रखा है। तो आज हमारे पास यहाँ इमेज, ये देखो यहाँ पे लिख लिख रखा है, ये एल्गल सेल का इन्होंने इमेजेस दे रखे हैं। तो आज हम अपना लेक्चर यहीं पे ही रखते हैं, इतना ही करते हैं। इसके बाद हमारे पास कुछ टेक्निक्स हैं, कैसे हमने ये सैंपल या टिश्यू कैसे प्रिपेयर करने इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप्स के लिए, स्टेनिंग क्या होती है, नेगेटिव स्टेनिंग क्या होता है, फ्रीज फ्रैक्चर, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। फ्रीज फ्रैक्चर जो है वो टेक्निक कई बार पूछा जाता है एग्ज़ाम में, तो ये इम्पॉर्टेंट है फ्रीज फ्रैक्चर। और इसको हम क्यों प्रेफर करते हैं, क्यों हमारे लिए इम्पॉर्टेंट है, वो भी हम यहाँ पर पढ़ लेंगे। फ्रीज एचिंग ये भी इम्पॉर्टेंट है, तो हम ये सब पढ़ेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। आई होप आपको ये वीडियो लेक्चर पसंद आया होगा, और अगर पसंद आया तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, और कोई कमेंट है, कोई क्वेश्चन है तो आप हमारे कमेंट बॉक्स पे कमेंट भी कर सकते हैं। Thank you so much for your time.